नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel A Aracademy में। तो दोस्तों, जैसा कि पहला पार्ट हमने एग्रीकल्चर entomology का आपको प्रोवाइड करा दिया है, तो आज हम दूसरा पार्ट लेकर आए हैं और सोर्स हमारा नेमराज सुंडा ही है। नेमराज सुंडा बुक को ही हम कवर कर रहे हैं अभी, जितना ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर सकते हैं हम। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है agriculture entomology आपके एग्जाम के लिए। कोई भी एग्जाम हो एग्रीकल्चर का तो उसमें entomology बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखता है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जो भी हमारे चैनल से नए जुड़े हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और सभी लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने दोस्तों को भी बोलें ताकि सबको लाभ मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले the word entomology derived from Greek word. तो जो entomology वो हमारा कौन सा वर्ड है? ग्रीक वर्ड है, जो कि दो वर्ड से मिलकर बना है, इंटमो और लॉगस, जिसका मतलब होता है इंसेक्ट और लॉगस का मतलब होता है डिस्कोर्स मीन स्टडी। तो study of the insect is called as entomology. Entomology का मतलब होता है जो भी इंसेक्ट है, इंसेक्ट की फिजियोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, उसका मेटाबॉलिज्म, उसकी जो भी सिस्टम है उसके बारे में स्टडी करना हमारा entomology के अंतर्गत आता है। चलिए अब क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारा phylum Arthropoda. Arthropoda is a Greek word means segmented legs. तो आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है कि सेगमेंटेड लेग, लेग्स जो होते हैं वो हमारे कैसे होते हैं, सेगमेंट में होते हैं, टुकड़ों में होते हैं जिसे कह सकते हैं, वो हमारा कहलाता है आर्थ्रोपोडा। और आर्थ्रोपोडा कैसा है, ग्रीक वर्ड है। तो आर्थ्रोपोडा का जो मेन सिम्टम होता है वो यही होता है कि सेगमेंटेड लेग्स पाए जाते हैं। तो चलिए इसका जो पहला क्लास है, mainly two classes of insect pest that is agricultural importance are below. तो मेनली दो क्लास हैं जो एग्रीकल्चर के लिए इम्पॉर्टेंट हैं आर्थ्रोपोडा के। तो पहला है हमारा हेक्सापोडा या फिर इंसेक्टा। जो पहला क्लास है वो है हेक्सापोडा। तो अगर पोडा की बात करें तो उसका मतलब होता है लेग्स और आर्थो का मतलब होता है सेगमेंटेड। इसी तरह यहाँ पर अगर बात करें तो पोडा का मतलब होता है लेग्स और हेक्सा का मतलब होता है छः। तो body is divided into three, head, thorax and abdomen. तो बॉडी जो हमारी होती है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होती है। इस क्लास में जो भी मेंबर्स होंगे उनकी जो बॉडी है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होगी। पहला पार्ट होगा वो होगा हेड, दूसरा होगा थोरेसिक रीजन जिसे कहते हैं थोरेक्स, और तीसरा होगा एब्डोमेन। इन तीन पार्ट्स में इस क्लास के जो भी मेंबर्स हैं उनकी बॉडी डिवाइड होगी। जैसे insects are 97% of total population of the phylum Arthropoda. तो जितने भी 97% ऑफ आर्थ्रोपोडा के इंसेक्ट हैं वो हमारे किसमें पाए जाते हैं, हेक्सापोडा में।
What is insect? Insect है क्या? तो the insect are tracheate arthropods in which the body is divided into head, thorax and abdomen. तो बॉडी किसमें डिवाइड होती है? तीन पार्ट्स में, हेड, थॉरेक्स एंड एब्डोमेन में। और ये कैसे हैं? इनमें ट्रैकिया पाया जाता है, ट्रैकिएट आर्थ्रोपोड्स हैं। नेक्स्ट है a single pair of antennae is present. A single pair of antennae, एक पेयर एंटीनी इनमें पाई जाती है। And the head bears a pairs of mandibles, और हेड में एक पेयर्स मैंडिबल्स पाए जाते हैं। And two pairs of maxillae, और दो पेयर्स मैक्सिली पाई जाती हैं। The second pair fused medially medially to form a labium. जो सेकेंड पेयर होता है मैक्सिली का वो लेबियम का फॉर्मेशन करता है। नेक्स्ट है the thorax carries three pairs of legs. जो थॉरेसिक रीजन होता है, सेकेंड रीजन होता है जो बॉडी का, वो है थॉरेक्स। तो थॉरेक्स में थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स पाए जाते हैं, तीन जोड़े पैर पाए जाते हैं। एंड यूजुअली वन और टू पेयर ऑफ विंग्स, और आमतौर पर एक या फिर दो पेयर ऑफ विंग्स, एक या फिर दो जोड़ी पंख भी पाए जाते हैं। कहाँ पर? थोरेसिक रीजन में। ये इंसेक्ट की क्वालिटी है। नेक्स्ट है the abdomen is divided, devoid of ambulatory appendages and the genital opening is situated near the posterior end of the body. तो एम्बुलेटरी अपेंडेजेस पाए जाते हैं किसमें? एब्डोमेन में। और जो पोस्टीरियर एंड होता है, मीन्स लास्ट का जो एंड होता है एब्डोमेन का, वहाँ पर जेनाइटल ओपनिंग होती है। नेक्स्ट है post embryonic development rarely direct and metamorphosis usually occurs. तो पोस्ट एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट जो है बहुत कम देखने को मिलती है किनमें? इंसेक्ट में। और मेटामॉर्फोसिस यूजुअली अकर्स, लेकिन मेटामॉर्फोसिस जो है इनमें बहुत ज़्यादा होता है। मीन्स इनमें जो इनका एक प्रकार से मोल्टिंग जिसे कहते हैं, मेटामॉर्फोसिस, नए शरीर का निर्माण होना इनमें होता रहता है। नेक्स्ट है the widely accepted classification of insects was given by the taxonomist A D Eames. तो जो सबसे ज़्यादा एक्सेप्ट किया जाने वाला क्लासिफिकेशन है इंसेक्ट्स का, वो किसके द्वारा दिया गया था? एक टैक्सोनॉमिस्ट थे, साइंटिस्ट थे, जिन्होंने टैक्सोनॉमी में स्टडी की थी, जिनका नाम था ए डी इम्स। उन्होंने एक्सेप्टेबल इंसेक्ट का क्लासिफिकेशन दिया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्टेबल माना गया है। According to A D Eames, there are 29 insect order, out of which 7 orders are mostly agricultural importance. तो ए डी इम्स के अनुसार 29 इंसेक्ट के ऑर्डर हैं, जिनमें से 7 ऑर्डर हमारे एग्रीकल्चर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो 7 ऑर्डर हैं उनके इंसेक्ट हमारे एग्रीकल्चर में बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हैं, जो कि हैं Hymenoptera order, Diptera, Coleoptera, Lepidoptera, Thysanoptera, Hemiptera and Isoptera. तो ये जो ऑर्डर है 7, ये एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्लासिफिकेशन किसने दिया था? ए डी इम्स में, इम्स ने।
The class insect has two sub classes that is Apterygota and Pterygota. तो जो क्लास इंसेक्टा है उसमें दो सब क्लास भी हैं। पहला है ए टेरिगोटा जिसमें कि चार ऑर्डर हैं और टेरिगोटा में बाकी के पच्चीस ऑर्डर हैं। जो उनतीस ऑर्डर हैं उनमें से चार ऑर्डर हमारे ए टेरिगोटा में है और टेरिगोटा में बाकी के पच्चीस ऑर्डर हैं। तो ये जो दो सब क्लास हैं, किस सब क्लास हैं किसके, इंसेक्टा के। नेक्स्ट है, इसमें पी साइलेंट है टेरिगोटा और एप्टेरिगोटा में पी साइलेंट होता है, इसलिए इसका जो प्रोनाउंसिएशन करते हैं वो करते हैं टेरिगोटा और एटेरिगोटा। तो Pterygota further divided into Exopterygota and Endopterygota. तो टेरिगोटा में कितने पच्चीस ऑर्डर पाए जाते हैं और इनमें से इसको फिर से डिवाइड किया गया किसमें, एक्सोटेरिगोटा और एंडोटेरिगोटा में। तो सबसे पहले हमारा ए टेरिगोटा, इसमें क्या है, प्राइमरली विंगलेस। जो ए टेरिगोटा इसको दिया गया नाम क्योंकि इसमें ये हमारे एक प्रकार से प्राइमरी इंसेक्ट पाए जाते हैं जो कि कैसे होते हैं, विंगलेस होते हैं, जिनमें पंख नहीं पाए जाते। मेटामॉर्फोसिस भी एब्सेंट होता है, इनमें क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस भी एब्सेंट होता है और pregenital appendages present, pregenital appendages इनमें पाए जाते हैं। तो इसके अंतर्गत जो चार ऑर्डर आते हैं वो है हमारा पहला प्रोट्यूरा, इसका जो एग्जाम्पल है वो है टेल्सन फ्लाई और इसका जो फीचर वो है antennae and eye absent, antennae और जो कंपाउंड आई पाई जाती है वो एब्सेंट होती है और एनोमॉर्फोसिस प्रेजेंट, एनोमॉर्फोसिस पाया जाता है। और इनमें क्या होता है, बारह सेगमेंटेड एब्डोमेन, एब्डोमेन जो होता है वो ट्वेल्व सेगमेंटेड होता है। नेक्स्ट है जो है वो डिप्लूरा, तो इसका जो है जैपीगिड है एग्जाम्पल, और इसमें क्या होता है मैल्पीजियल ट्यूब्यूल्स एब्सेंट, इसमें मैल्पीजियल ट्यूब्यूल्स एब्सेंट होती है और रिप्रेजेंटेड एज पैपली, या तो फिर अगर होती हैं तो कैसे होती हैं, पैपली के रूप में। एब्डोमेन विद लेटरल स्राइलीफॉर्म अपेंडेजेस, तो जो एब्डोमेन होता है वो कैसा होता है, लेटरल होता है। नेक्स्ट जो ऑर्डर है ए टेरिगोटा का वो है कोलम्बोला, तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है स्प्रिंग टेल। इसमें क्या होता है कि एब्डोमेन सिक्स सेगमेंटेड, जो एब्डोमेन होता है उसमें छः भाग होते हैं और मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स आर एब्सेंट, जो मैल्पीजियन ट्यूब्यूल्स होती हैं इसमें भी एब्सेंट होती हैं और कोलोफोर रेटिनाकुलम प्रेजेंट, कोलन फोर और रेटिनाकुलम इसमें क्या होता है कि प्रेजेंट होता है। और जो लास्ट ऑर्डर है ए टेरिगोटा का, चौथा ऑर्डर है वो है हमारा थाइसेने, थाइसेन्यूरा, तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है हमारा सिल्वर फिश।
तो सिल्वर फिश बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि ये कौन सा इनमें से हमारा फिश है या फिर कौन सा इनमें से फिश नहीं है, तो उनमें ऑप्शन में एक सिल्वर फिश भी दिया होता है। तो सिल्वर फिश हमारा एक इंसेक्ट है, ना कि फिश है। तो इसका जो फीचर्स होते हैं वो होते हैं a pair of many segmented cerci ending in the segmented median process. तो इसमें क्या होता है, एक पेयर पाया जाता है किसका, सरसाई का, जो कि क्या होते हैं मैनी सेगमेंटेड होते हैं, इनमें बहुत से सेगमेंट होते हैं, मीन्स दो सरसाई पाए जाते हैं, कैसे सेगमेंटेड। अब हमारा जो है सब क्लास वो है टेरिगोटा। तो इसमें क्या होता है कि विंग्ड और इवॉल्व फ्रॉम विंग्ड एंसेस्टर्स। तो इनका जो उत्पत्ति होती है वो कैसे होती है कि जो भी विंग एंसेस्टर थे, जो इनके पूर्वज थे, वो पंख वाले थे, उनसे ही इनकी उत्पत्ति हुई है, तो ये भी पंख वाले होते हैं। जैसे flies, head louse, bugs E T C. इनमें क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस प्रेजेंट होता है और प्रीजेनाइटल एब्डोमिनल अपेंडेजेस एब्सेंट होता है। तो अभी तक आपने जो पढ़ा ए टेरिगोटा, तो इनमें आपको ज़्यादा याद नहीं रखना है, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि क्या-क्या इसके फीचर्स होते हैं ए टेरिगोटा के, कि इनमें विंग नहीं पाए जाते हैं, यही आपको इम्पोर्टेंट है। और बाकी का सिल्वर फिश आपका इम्पोर्टेंट है। इसके बाद टेरिगोटा को पढ़ते हैं, तो टेरिगोटा को भी अब दो भागों में डिवाइड किया गया है, एक्जोटेरिगोटा एंड एंडोटेरिगोटा। तो एक्जोटेरिगोटा में क्या होता है, विंग डेवलप इन एक्सटर्नल, तो विंग इसमें क्या होते हैं कि बाहरी होते हैं, बाहरी, बाहर की तरफ विंग पाए जाते हैं और मेटामॉर्फोसिस इनकम्प्लीट पाया जाता है। एक्जोटेरिगोटा में क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस इनकम्प्लीट तरह का पाया जाता है, पाया तो जाता है लेकिन कंप्लीट नहीं होता है। प्यूपा एब्सेंट, क्योंकि इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है तो इसमें जो प्यूपल स्टेज होती है वो हमारी क्या होती है, एब्सेंट होती है। इमैच्योर निम्फल स्टेज प्रेजेंट, और जो निम्फल स्टेज होती है वो भी हमारी इमैच्योर होती है। तो इसका जो पहला ऑर्डर है वो है एफीमेरोप्टेरा। इसमें जो एग्जाम्पल है वो है मे फ्लाइज, और ये है primitive because it came before Odonata. तो ये भी प्रिमिटिव इंसेक्ट हैं जो कि ओडोनाटा से पहले आते थे। And in Ephemeroptera presence of monocondylic type mandibles. तो इसमें क्या है, मोनोकॉन्डिलिक टाइप के मैंडिबल्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट है जो वो ऑर्डर है हमारा ओडोनाटा। तो ओडोनाटा इसका जो एग्जाम्पल है वो है ड्रैगन या फिर डांस फ्लाई। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ओडोनाटा। पूछा जाता है किस ऑर्डर में आते हैं ड्रैगन फ्लाई, तो ओडोनाटा ऑर्डर में। तो आपको ऑर्डर के एग्जाम्पल्स पता होने चाहिए कि कौन से एग्जाम्पल किस ऑर्डर में आते हैं, ये एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। तो ओडोनाटा के जो हमारे फीचर्स हैं वो है wing can't be moved, wing तो पाए जाते हैं लेकिन वो मूव नहीं कर सकते हैं, और डाइकॉन्डिलिक मैंडिबल्स पाए जाते हैं। So it advance than above. तो ये एफीमेरोप्टेरा से क्या होते हैं, एडवांस होते हैं। Nodose wings and presence of टेरोस्टिग्मा, किसका? टेरोस्टिग्मा इसमें प्रेजेंस होता है। नेक्स्ट जो ऑर्डर है वो है प्लियोप्टेरा। इसमें कौन सा पाया जाता है इंसेक्ट? वो है स्टोन फ्लाई। ये कैसे होते हैं? सॉफ्ट बॉडी, जिनकी जो बॉडी होती है वो सॉफ्ट होती है और tracheal gills in nymph, nymph में क्या पाया जाता है? ट्रैकियल गिल्स पाई जाती हैं। नेक्स्ट है ग्राइलोब्लैटिडोडिया। तो इसमें जो पाया जाता है इंसेक्ट वो है हमारा रॉक क्राउलर्स। ये होते हैं apterous eyes reduced well developed ovipositor. इनमें जो है वेल डेवलप्ड ओवी पोजिशन पाया जाता है और ओवी पॉजिटर ये होते हैं। नेक्स्ट है जो है ऑर्थोप्टेरा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो ग्रास हॉपर और लोकट्स होती हैं वो ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर में आती हैं और बहुत ज़्यादा ये पूछा जाता है। इसके जो फीचर्स होते हैं वो होते हैं फोर विंग्स फार्मिंग टैगमिना। जो फोर विंग्स होते हैं वो टैगमिना का फॉर्मेशन करते हैं। तो पूछा जाता है कि टैगमिना किसका फीचर्स है, तो वो है ऑर्थोप्टेरा का। Hind legs modified for jumping, और जो हिंड लेग्स होते हैं पिछले पैर होते हैं वो जंपिंग के लिए मॉडिफाइड होते हैं। नेक्स्ट है फैस्मिडा, जो नेक्स्ट ऑर्डर वो है फैस्मिडा, और इसके जो एग्जाम्पल है वो है stick and leaf insect, presence of compound eyes. तो इनमें क्या होता है कि कंपाउंड आइज पाई जाती है। नेक्स्ट है ऑर्डर वो है डर्मोप्टेरा। तो डर्मोप्टेरा में ईयर विंग्स पाए जाते हैं और इनमें क्या होता है कि cerci modified into a sclerotised forceps, sclerotised forceps में मॉडिफाइड हो जाती है कौन? सरसाई। नेक्स्ट है इम्बायोप्टेरा। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है web spinners, living, living in silken tunnels, anterior tarsigrade swollen. तो इनमें क्या होता है कि जो टार्सी ग्रेट गेट होता है वो स्वेलन होता है और ये कहाँ पर पाए जाते हैं? सिल्कन टनल्स में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है डिक्टियोप्टेरा, ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कॉकरोच पाया जाता है, इसका जो एग्जांपल है कॉकरोच। कॉकरोच किसमें पाया जाता है? डिक्टियोप्टेरा ऑर्डर में। और इसमें क्या होता है कि four wings modified to tegmina, इसमें क्या होता है कि इसमें भी जो फोर विंग्स होते हैं वो टैगमिना में कन्वर्ट हो जाते हैं। और ओसिलाई साथ ओसिलाई में पाई जाती है। और इसका जो दूसरा एग्जाम्पल वो है मैंटिस, कॉकरोच के साथ मैंटिस भी पाया जाता है। नेक्स्ट है जो ऑर्डर वो है आइसोप्टेरा, और आइसोप्टेरा में कौन पाए जाते हैं? टर्माइट एंड वाइट आंट्स, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टर्माइट का ऑर्डर है ये। तो ये टर्माइट हमारा कैसा है? सोशल इंसेक्ट है, तो सोशल एंड पॉलीमॉर्फिक इंसेक्ट। तो इसका फीचर्स भी हमारा social and polymorphic insect. Social insect का मतलब एक प्रकार से ये सोसाइटी बनाकर रहते हैं, जैसे दीमक में आपको पता होगा, मधुमक्खी में पता होगा कि रानी होती है, राजा होते हैं, श्रमिक होते हैं और उसमें सैनिक होते हैं। इस तरह का चार क्लास होता है उनमें, तो ये हमारे सोशल इंसेक्ट कहलाते हैं।
रेक्टल पाउच प्रेजेंट, इनमें क्या होता है, रेक्टल पाउच पाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा जोरोप्टेरा। तो जोरोप्टेरा में पाए जाते हैं, जोरोप्टेरन्स इंसेक्ट पाए जाते हैं। और इनमें क्या होता है कि Y shaped epicranial structure present, Y shape का इपिक्रैनियल स्ट्रक्चर पाया जाता है। नेक्स्ट है सोकोप्टेरा। तो इसमें कौन पाया जाता है, बुक लाइस पाया जाता है। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ कीड़े होते हैं, बहुत दिन से बुक रखी हुई, पुरानी बुक हुई, तो उनमें कुछ कीड़े दिखते हैं आपको जब आप खोलते हैं, तो वो हमारे कहलाते हैं बुक लाइस कहलाते हैं। और इनमें क्या होता है, इसका जो फीचर होता है वो eye lid with Y shape suture, suture एक स्ट्रक्चर होता है इनकी बॉडी में, तो वो कैसा होता है, पहले आई शेप का होता है फिर वाई शेप का। नेक्स्ट है मैलोपागा। तो मैलोपागा में पाया जाता है बर्ड लाइस। तो ये होते हैं बाइटिंग लाइस। और एप्टेरस होते हैं एक्टोपैरासिटिक ऑन बर्ड। बर्ड में क्या होते हैं कि पैरासिटिक नेचर के होते हैं और कैसे होते हैं, एक्टोपैरासिटिक। नेक्स्ट है सिफेनोकुलाटा। सिफेनोकुलाटा ऑर्डर है, इनमें पाए जाते हैं हेड एंड बॉडी लाउस। तो ये होते हैं एप्टेरस इंसेक्ट होते हैं ये, और ट्रांसमिट टाइफस डिजीज़। तो ये जो टाइफस डिजीज़ होती हैं उनको ट्रांसमिट करते हैं। नेक्स्ट जो ऑर्डर है वो है हेमिप्टेरा। बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्डर है ये, जिनमें बग्स पाए जाते हैं। कौन पाए जाते हैं, बग्स का ऑर्डर क्या है, हेमिप्टेरा। तो इनके जो सिम्टम है वो है राइन चोटा एंड सरकाई एब्सेंट। जो सरकाई होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, और scutellum on dorsal, dorsal portion पर स्कुटेलम पाया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो ऑर्डर है वो है थाइसोनोप्टेरा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें थ्रिप्स पाए जाते हैं। तो कुछ ऑर्डर तो आप नेम से याद कर सकते हैं, जैसे कि ऑर्डर के एग्जांपल जैसे हेमिप्टेरा और बग एक ही ऑर्डर में है, थाइसोनोप्टेरा से थ्रिप्स जो कि एक ही ऑर्डर में है। तो थाइसोनोप्टेरा के जो थ्रिप्स पाए जाते हैं इनका जो करेक्टर होता है वो होता है राइट मेंडिबल्स एब्सेंट। जो दाएँ तरफ की मेंडिबल्स होती है वो एब्सेंट होती है और इनमें सरसाई भी एब्सेंट होती है। तो ये तो थे हमारे जितने भी ऑर्डर थे एक्जोटेरिगोटा के थे। अब हैं हमारे एंडोटेरिगोटा के। तो एंडोटेरिगोटा के क्या करेक्टर है कि wing developed, wing developed internal. इसमें जो विंग होते हैं, पंख होते हैं, इंटरनली डेवलप होते हैं। जो एक्जोटेरिगोटा में एक्जो का नाम इसीलिए होता है, एक्जो का मतलब होता है बाहर। तो एक्जोटेरिगोटा में क्या होता है कि विंग बाहर की तरफ डेवलप होते हैं, लेकिन एंडो का मतलब होता है अंदर। तो इसमें जो विंग होते हैं वो अंदर की तरफ डेवलप होते हैं। इसी तरह जो एक्जोप्टेरी एक्जोप्टेरिगोटा का करेक्टर था कि उसमें इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है, तो एंडोप्टेरिगोटा का जो करेक्टर है वो है कि मेटामॉर्फोसिस कंप्लीट पाया जाता है और प्यूपल प्रेजेंट होती है। उसमें प्यूपल, प्यूपल जो स्टेज थी वो एब्सेंट थी। और इसमें इमैच्योर स्टेज is larva, जो इमैच्योर स्टेज है वो लार्वा की है, उसमें इमैच्योर स्टेज निम्फ की होती थी।
तो इसमें जो ऑर्डर आते हैं वो है हाइमेनोप्टेरा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें हनी बीज पाई जाती हैं, वेस्प पाई जाती हैं और एंट्स पाई जाती हैं। प्रेजेंस ऑफ, इसका जो करेक्टर है वो है प्रेजेंस ऑफ प्रोपोडियम। प्रोपोडियम होती है पैर, पैरों पे पाई जाती हैं। Propodeum, venation greatly reduced and acuteness of vision, vision का एक्यूटनेस होता है। और कॉर्बिकुला और pollen basket on hind legs, पैरों पर या पिछले पैरों पर पॉलन बास्केट पाई जाती है, जिसकी वजह से ये पॉलिनेशन में मदद करते हैं। इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये जो ऑर्डर है, क्योंकि इसमें हनी बीज पाई जाती हैं और इनके जो पिछले पैर होते हैं उनमें पॉलन बास्केट पाई जाती है, जिससे एक फ्लावर से पॉलन दूसरे फ्लावर पर ट्रांसमिट होते हैं। इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्डर है। नेक्स्ट ऑर्डर है वो है लेपिडोप्टेरा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें बटरफ्लाइज और मोथ पाए जाते हैं। इसका जो करेक्टर है वो है scale wings and Malpighian suctorial proboscis formed by the maxillae of galea. Next है thorax possess patagia, wings in wings is trigyna. तो विंग्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, ट्राइगामल स्ट्रक्चर के होते हैं। नेक्स्ट है जो ऑर्डर वो है कोलियोप्टेरा, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्डर है। इनमें पाए जाते हैं हमारे बीटल्स और वीविल्स, और ये जो है लार्जेस्ट इंसेक्ट ऑर्डर है। तो ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि सबसे लार्जेस्ट इंसेक्ट ऑर्डर कौन है, वो है हमारा कोलियोप्टेरा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इस, इसको भूलना नहीं है। और फोर विंग्स एज लीथरी इलाइट्रा, जो फोर विंग्स होते हैं वो इलाइट्रा की तरह होते हैं। नेक्स्ट है हमारा डिप्टेरा। डिप्टेरा ऑर्डर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इनमें ट्रू फ्लाई पाई जाती हैं। वन पेयर ऑफ विंग्स पाए जाते हैं इनमें, और प्रेजेंस ऑफ हाल्टर्स, हाल्टर्स पाए जाते हैं और प्यूपेरियम पाए जाते हैं। ये जितने हमने आपको बताया कि ये ऑर्डर इंपॉर्टेंट है तो उनके करेक्टर आपको याद रखने हैं, उनके करेक्टर आपको बिल्कुल नहीं भूलने हैं, क्योंकि करेक्टर से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये करेक्टर किस ऑर्डर से बिलोंग करता है। तो डिप्टेरा भी हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्डर है। इसके बाद है स्ट्रेप्टेरा, तो इसमें पाए जाते हैं स्टाइलोपिड्स और ये इंडोपैरासिटिक नेचर होते हैं। Fore wings modified as pseudo halteres. Next है हमारा न्यूरोप्टेरा। न्यूरोप्टेरा में पाए जाते हैं एंटीलॉन्स एंड ऑल फ्लाइज, और इनका जो फीचर्स है वो है लेस विंग्स। नेक्स्ट है मेकोप्टेरा, तो मेकोप्टेरा में पाए जाते हैं हमारे स्कॉर्पियन फ्लाइज पाई जाती हैं। Males carry the terminal segment of the abdomen upward curve. Next है ट्राइकोप्टेरा, तो इनमें पाई जाती हैं कैडिस फ्लाई और thyridium present on wings and Gilson glands on thorax. इनमें क्या पाया जाता है, गिल्सन ग्लैंड्स पाया जाता है। नेक्स्ट है सिफेनोप्टेरा। सिफेनोप्टेरा में फ्लीज पाई जाती हैं और ये एप्टेरस होती हैं, ectoparasitic worm on blood animals. जो भी वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं उनमें ये क्या होती हैं, एक्टोपैरासिटिक नेचर की होती हैं। तो ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट था टेरिगोटा और एप्टेरिगोटा का क्लासिफिकेशन। तो मेनली जो सात एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंस के ऑर्डर है उनको आपके सारे के करेक्टर्स और उनके एग्जाम्पल्स आपको बहुत ही अच्छे से याद होने चाहिए, जो कि कोलियोप्टेरा, लेपिडोप्टेरा, हाइमेनोप्टेरा, डिप्टेरा और ये जो सात ऑर्डर हैं जो पहले आपको बताए गए थे, जो इम्स ने बताए थे कि एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंस के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो उनके आपको करेक्टर याद होने चाहिए और उनके एग्जाम्पल्स आपको याद होने चाहिए। चलिए नेक्स्ट जो क्लास है, पहला क्लास था हमारा हेक्सापोडा, नेक्स्ट जो क्लास है वो है हमारा अरेक्निडा। तो अरेक्निडा में head and thorax are fused and known as the cephalothorax. तो इनमें क्या होता है कि हेड, थॉरेक्स और एब्डोमेन की जगह हेड और थॉरेक्स एक ही में मिले हुए होते हैं, जो हमारा सिफेलोथॉरेक्स कहलाता है। और दूसरा पार्ट होता है हमारा एब्डोमेन का, मीन्स दो पार्ट होते हैं, एक सिफेलोथॉरेक्स और दूसरा एब्डोमेन। नेक्स्ट है four pairs of walking legs are present and legs are unsegmented. तो इसमें क्या होता है कि सेगमेंट तीन की जगह चार पेयर ऑफ पाए जाते हैं, किसके, लेग्स के, लेग्स के चार जोड़े पाए जाते हैं। इट हैज़ नो एंटीनी, और इनमें एंटीनी नहीं पाई जाती है। जैसे एग्जांपल इसके माइट, टिक्स एंड स्पाइडर्स, जो मकड़ियाँ होती हैं वो हमारी अरेक्निडा में आती हैं। तो ये दूसरा क्लास था हमारा। तो दोस्तों ये हमारा आज का एग्रीकल्चर entomology का दूसरा पार्ट था, क्लासिफिकेशन का था, और इम्पोर्टेंट क्लासिफिकेशन ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द लेकर आएंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।